हलो गाइस कैसे हैं आप सब तो स्वागत है आपका हिस्ट्री के पार्ट थर्ड में पड़ी ही मज़दार कोशन हम करते हैं तो आपका कोशन जो थर्ड पार्ट है वो स्टार्ट हो जाता है क्योंकि पिछली वीडियो तक हमने कोशन नमबर 30 तक कर लिया था तो चलिए बिना क पर हम बात करते हैं परमहंस समाज की परमहंस मंडली जो परमहंस समाज है इसको बनाया था दड़ोबा पाडूरंग ने और दुरगरम महता जी ने तो दुरगरम महता जी और दड़ोबा पाडूरंग के द्वारा इसको 1849 के अंदर बनाया गया था अब बात करते हैं आर्य समाज की आरे समाज जो की कोशन में पूच रहा है यही दयानन सरसुति के द्वारा बनाया गया था 1875 में बनाया गया था इसका जो में नेम था वो था रेस्टैब्लिश्ट वेदाज वेदाज को दुबारा ले क्या ना यानि दुबारा वेदास की और जानव ठीक है prayer society भी बूच सकता है इसको आत्मा राम पांडूरंग ने बनाया था prayer society को प्राथना समाज भी कहते है तो 1867 में आत्मा राम पांडूरंग ने इनको इसको बनाया था ठीक है भी मैंने सारे आपको बता दिये हैं note कर लीजे साथ साथ कौन कोपी पैन लेके बैठ जाओ ताकि आपको ज़्यादा नोलिज पता चीज़े नेक्स्ट कोशन आ जाएगा कौन से गवर्नर जनरल थे जिन्होंने पर्मानेंट रेवेलनियो सिस्टेलमेंट को बंगाल में स्टार्ट किया था तो इसको जमिदारी सिस्टम भी कहते थे 1793 में स्टार्ट हुआ था और लोड कौन वाली जो है उनके द्वारा स्टार्ट किया गया था ठीक है जिस एरिया में सबसे ज़्यादा पर्भावी रहा वो भी बूच सकता है तो यह जो पर्मानेंट सिस्टम है यह बंगाल नोर्थ मदरास और बनारस वाले एरिया में बहुत ज़्यादा पर्भावित रहा था आगे बढ़ते हैं बचो कोशन नमबर 33 इस रिवोल्ट के बाद गवर्नर जनरल पधी समाप्त हो गया था वाइस राय बने थे तो जाहिर सी बात है पहले वाइस राय भी कौन थे लोड कैनिंगी थे ठीक है यहां से आपको ध्यान रखना है नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं कोशन नमबर 34 कौन से गवर्नर थे जिन्होंने हड़प पोलिसी हड़प पोलिसी को बचो डोक्ट्राइन ओफ लैप्स भी कहते हैं अगर किसी का नैचरल हायर नहीं है मतलब की बेटा नहीं है जो आगे गद्धी को समाल सके खुद का गोद हुआ है तो उसके लिए ब्रिटिशर पर्मिशन देते वरना कब जा कर लिते थे पूरे परांथ पर यह होती थी हडप नीती तो हडप नीती को जो लेकर आए वो लोड डल होजी लेकर आये थे जिन्हों 1848 से 1856 के बीच में गवर्नर जनरल ओफ इंडिया रहे थे ठीक है त 16 जुलाइं ओ 1856 को आया था इस एक्ट को पास किया था लोड गै निग ने ये वी धिया रखना लोड कैनिग ने इस एक्ट को पास किया था चिक है इससे पहले बी जैसे कुछ और सिस्टम जीसे सती को एभूलिश किया था लोड वीलियम बेंटिक ने 1829 में ये भी आपको अगे बढ़ते हैं लेकिन एक बात का उत्हया रखना आपने जैसे मैंने बोला कि जो हिंदु रिमेरीस-क्त है ये लोड कैनिंग ने पास आठाव किया था इसको बनाया किस के समय पर गया थ कह थो यह भी ध्यान आपको रखना आप आगे बढ़ते हैं question number 36 क्या रहेगा British Governor General कौन थे जिन्होंने स्टार्ट किया Postal System in India Postal Service in India 1854 में स्टार्ट की थी Lord Dalhousie के कारेकाल में यानि option A आपका correct हो जाएगा 37 question पर आते हैं Who was the first Governor General of Bengal देखे अगर आपसे question आता है कि Governor of Bengal कौन थे पहले तो Robert Clive थे प्लासी के युद के बाद 1757 के बाद Governor General of question आता है तो Lord Werenth Hastings जो 1833 में बदल दिये गए थे जो ये आपका क्या है Governor General of Bengal का पत्द क्योंकि 1833 में आ गया था Governor General of India और वो बने थे पहले Lord William Bantic और Viceray of India जो पहले बने थे बच्चे वो बने थे आपके Lord Canning अब आप comment section में लिखके बताईएगा कि आजादी के बाद हिंदोस्तान में पहली बार जो Governor General बने थे वो कौन थे ठीक है comment section में लिखके बताना नेक्स कोशन पहली टेलिग्राफ सर्विस कब स्टार्ट हुई थी 1954 में ठीक है उसके बाद टेलिग्राफ सिस्टम चलाया था कैनाल सिस्टम करवाया था इसलिए Lord Dalossi को Maker of Modern India भी कहा जाता है Dalossi ने जो Electric Telegraph सिस्टम चलाया था वो 1852 में चला के देखा था और जो पहली लाइन बिची थी ना वो कलकत्ता से आगरा में बिची थी स्टार्ट वी थी 1854 में इसका मतलब राइट अंसर हो जाएगा 1854 ठीक है 1857 में इसको लाहर और पेशावर से भी कनेक्ट कर दिया गया था ये भी आपको ध्यान आगा और बर्मा के अंदर भी एक लाइन बिचाई थी नोने टेलिग्राफ की जो देखें डांडी मार्च भी कहते हैं इसको ये साबरमती आश्रम से लोन चुई थी 12 मार्च 1930 को और 5 अपरेल 1930 में डांडी जो की नवसारी में पड़ता है वहाँ पर ये खतम होई थी ये एक हिस्सा था नोन वाइलेंट आहिंसक सविन्य अवग्यांदोलन सिवल डिसोविडियन्स जो अपना विद्रो चल रहा था उसका एक हिस्सा था गांधी ने इसको बोला था गांधी जी ने पूर्स मैन स्ट्रगल यानि गरीबों का स्ट्रगल इसको बोला था डांडी मार्च को अब डांडी वो पहुचे थे जन्वरी क्या कहते हैं उसको डांडी जो पहुचे थे वो कब पहुचे थे पांच अपरेल 1930 को पहुचे थे ठीक है तो यहां से आप देख सकते हैं कि इस question को कई तरीके से पूचा जा सकता है वेने सारे तरीके आपको बता दिये हैं चलिए मुगल की बहादुर्शाद वितिये थे यानि option नंबर डी जो है यह 19 वे मुगल एंपरर थे ठीक है इनको 1857 में लीड कमान सभाल दी गई थी मतलब की रिवोल्ट पर बोला आप भारत के राजा है तो आप यह आगे से लीड करें उस समय काफी old थे यह लेकिन इनको डेथ हो गई थी 1862 के अंदर इनकी डेथ हो गई थी ठीक है लेकिन अगर आपसे पूछ लेता कि मुगल एंपर के फाउंटर कोन थे तो अंसर बाबर आ जाएगा क्योंकि बैटल ओफ पानी पर जो पहला 1526 में हुआ था उसके बाद इन्होंने दिल्ली के अंदर मुगल इं अगला कोशन है वेन दिल्ली डिखलेट अस कैपिटल ओफ इंडिया देखें जो नई दिल्ली की फाउंडेशन है वो एंपरर जोर्ज फिफ्थ ने की थी यह कोशन ध्याँ था दिल्ली दरवार लगा था 12 December 1911 को वहाँ पर अनाउंस किया गया था कि हम इंडिया की कैपिटल कलकत्ता से दिल्ली को शिफ्ट करेंगे अनाउंस किया गया ध्यान से सुनना लेकिन ये जो कारेकाल अनाउंस हुआ था इसके बाद इसको कहां पर कब शिफ्ट किया गया था ये कोशन आपको ध्यान रखना है तो 13 फरवरी 1931 को नोट कर दीजेगा 13 फरवरी 1931 को लोड इर्विन ने जो कि उस समय के वायस रहे थे दिल्ली को नए कैपिटल के रूप में शुरुआत कर दिया गया था ठीक है अब यहाँ पर आपको क्या कोशन याद रखना है सबसे पहले जो कलकत्ता से शिफ्ट करके वो दिल्ली को बना दिया गया था वो आपका 1911 ही रहेगा लेकिन आधिकारिक तोर पर इनेगुरेट जब किया गया था वो 1931 था दोनों कोशन ध्यान रखने है तो 1911 इसका राइट अंसर हो जाएगा आप सभी को इसके बारे में ध्यान होना चाहिए ठीक है नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं फू फाउंड़िड एंगलो वैदिक कोलेज एंगलो वैदिक कोलेज को दयानंद एंगलो वैदिक स्कूल भी कहा जाता है दी ये भी स्कूल कहा जाता है तो ये किस ने खोदे ये अपने किस ने स्टार्ट किये थे तो ये लाला हंसराज ने या महतमा हंसराज दोनों ही बोल सकते हैं आप लाला हंसराज भी बोल सकते हैं उन्होंने इसको स्टार्ट किया था और अभी आपको पताई है डिएवी स्कूल बहुत मात्राम हैं पूरे इंडिया के अंदर 1886 के अंदर लाहोर में जो है वो सबसे पहले बनाया था किनोंने महात्मा हंसराज यानि लाला हंसराज ने मनाया है ठीक है फिल्यम बेंटिक 1833 के अंदर बने थे नेक्स टेंडिया पहली ट्रेन इंडिया में कब स्टार्ट हुई थी यह आपको बताना है तो पहली ट्रेन इंडिया में स्टार्ट हुई थी 16 अप्रेल 1853 को मुंबई से लेकर थाने तक वो गई थी और 14 उसमें डब्बे थे जिसमें पियातरी बेट सकते हैं और तीन इंजन थे जो तीन इंजन थे उनका नाम याद रखना है सुल्तान सिंद और साहिब यह आपको नाम उसका याद रखना है ठीक है आगे बढ़ते हैं कॉस्टन नमबर अगले कोशन पे आते हैं 44 होगे अपना को इस के काल में स्टार्टिव सबसे पहली 1857 की विदरों के बाद ही उनिवस्टी बनाये गई थी और उस समय कौन थे हमारे वाइसराए लोड कैनिंग थे और जो सबसे पहली उनिवस्टी बनी थी बच्चों वो कलकत्ता थी उनिवस्टी ओफ कलकत्ता सबसे पहले बनी थी 24 जन्री 1857 को यह आपको ध्यान इकनोमिक ड्रिन की थेओरी 1867 में दादा भाई नरोजी ने दी ती जिसमें उन्होंने कहा था ब्रिटेन इंडिया को लूट के पैसे को ले जा रहा है जिक है अबर कम हो जाती है कोई बात नहीं कभी-कभी इसकी इंस्टूमेंट सी हमने हटा दिया है बजट सिस्टम बजट सिस्टम किसके समय पे स्टार्ट हुआ था बहुत ही अच्छा कोशन है गैंग के समय में डल हो जी तो अनसर केनिंग हो जाएगा क्योंकि जो शतावन की गरांती के बाद ही बजट लाने का प्लैन बनाया गया था तो 1857 के समय ही लोड केनिंग के दुआ तरह इसको start किया गया था पहला न्यूस पेपर किस ने start किया था तो जी ए हिकी ने ठीक है जीनका नाम जेम्स अगस्तस हिकी है उन्होंने start किया था और अखबार का नाम था हिकी ज बंगाल गैजट या इसको ओरिजनल कलकत्ता जनरल एड़र्टाइजर भी कहा जाता था 1780 से 1782 के बीच में चला था यानि start 1700 से महा था भारत का पहला आखबार यह याद रखें इन विच येर वाज मोरले मिंटो मोरले मिंटो कब आये थे 1909 में आये थे इसी में पहली बार मुस्लिम कम्मिनिटी को सेपरेट राइट मिले थे पहली बार भारतियों को एक्जेक्य ग्राउंड स्टार्ट हो गया था मुस्लिमो के अलग से चुनाव पर्थक चुनाव बीसी में स्टार्ट हुए के कर लिए आखरी कोशन पर आज आते हैं बुच्छो आज का आखरी कोशन रहेगा कोशन नंबर 50 दूरिंग दा टैनर विच वाइसराय दा कैपिटल ऑफ उन्होंने 1911 में दिल्ली दर्बार लगाया था और उसमें यह आपका कहा गया था शिफ्ट किया गया था और इर्विन जो थे उनके टाइम पर 1931 में इनागुरेट किया गया था नहीं दिल्ली को ठीक है तो यहाँ पर अंसर हो जाएगा ओप्शन नंबर B लोड मिलते हैं एंगली वीडियो में तब तक के लिए असते रहे हैं मुस्ता आते रहे हैं और देखते रहे हैं चैनल को टाटा एंड बवाएं